उद्देश ठीक हो जाएगा तो मन लग जाएगा उद्देश हमारा गलत है अभी पढ़ाई उद्देश नहीं अगर ठीक से उद्देश बन जाएगा तो कैसी बात करते हो उद्देश में बहुत बड़ी ताकत है हर कश्ट सहते हुए अपने उद्देश की पूर्ती में कदम नहीं लख़ा थे जिसका उद्देश बननाता है आज मैं सबसे पहले शुरुवात करने वाला हूँ आरव की कहानी से आरव कौन है यह आपको दिखाई दे रहा है यह आपकी तरह एक स्टूडेंट है जो जही की तयारी कर रहे है लेकिन बहुत दुखी है जिन्दगी में आप समझे रहे हो यह दुखी है केमिस्ट्री से मुझसे बोला कि सर मैं और्गेनिक में इतना दुखी हूँ हैं कौन-कौन से याद करूँ इतने सारी रिएजेंट्स हैं याद नहीं होते इन और्गेनिक केमिस्ट्री सर एक्सेप्शन से भरी हुई है और इस सर फिजिकल केमिस्ट्री फिजिकल केमिस्ट्री में तो इतना कैलकुलेशन है एंड तक तो गलती हो जाता है और जादातर numerical value के question जो आते हैं वो तो physical chemistry से आते हैं कैसे करूँगा इतना कम समय बचा हुआ है और chemistry तो इतना high scoring है मुझे कुछ भी करके 80 plus score लेके आना है फिर मैंने आरव को दिखाया एक pizza हाँ मैंने उसको थोड़ी party भी दे दी वो खुश हो गया मोटिवेट हो गया लेकिन pizza को देखके मैंने उसको बोला कि समझ इससे कुछ सीख अब उसका ध्यान तो खाने में था लेकिन उससे पहले उसने कुछ समझ लिया आप भी एक बार 5 सेकंड के लिए इस वीडियो को pause करिये या ना भी करिये सोच ये एक बार how can you relate your strategy of chemistry to pizza वैसे मुझे personally pizza बहुत बहुत पसंद है even IIT में जब मेरा selection हुआ था तो selection होने के just बाद कुछ समय के बाद मम्मी से खूब सारे पैसे लेके मैं pizza खाने अकेला चला गया था लेकिन यहाँ पे pizza का relation है आपकी strategy से जब हम pizza का slice खाते हैं जो hard वाला portion होता है pizza का वो सबसे end में खाते हैं गई बार उसको छोड़ भी देते depending on the pizza यानि वक्त है सही से focus करने का अगर हम सही resources से पढ़ाई करते हैं अगर हम mock test timely देते हैं अगर हम सही revision की strategy बनाते है सही topics पे focus करते हैं तो chemistry is really really high scoring चलिए सीधा point पे आते हैं बिल्कुल भी time waste नहीं करेंगे देखिए issues आप सभी समझ रहें कई बार हम बहुत सारे teachers के lectures देखते रहते हैं lectures ही करते रहते हैं YouTube पे influencers के strategy videos ही देखते रह जाते हैं और हमारी practice ना के बराबर होती है organic, inorganic memorize नहीं हो पाती है exception से परिशान होते है NCRT कैसे पढ़ना होता है ये समझ में नहीं आता आज का master session आप सभी बच्चों के लिए game changing होने वाला है इसलिए शांती से बैठ जाएए क्योंकि सारे points आपको apply करने हैं मैं brief में आपको सब कुछ बताऊंगा ताकि minimum समय में आपको maximum content मिल पाए अब यहाँ पे इनके solutions के अगर हम बात करें तो solution यह है बटा कि chemistry के अंदर सबसे पहले तो अपने को base chapters cover करने हैं ये जो base chapters है एक बार अगर हमारे cover हो गए तो हमारी पूरी chemistry कबजे में आ जाती है जैसे कि base chapters के अगर मैं बात करूँ तो हमें mole concept stoichiometry जिसको some basic concepts of chemistry भी बोला गया है ये आना चाहिए इसके बाद हमें atomic structure अच्छे से आना चाहिए quantum numbers आने चाहिए electronic configuration लिखनी आने चाहिए फिर हमें periodic properties अच्छे से आने चाहिए z effective आना चाहिए and after that chemical bonding बहुत ही deep में धंग से आने चाहिए जैसे ही ये foundational आपके चार chapters cover हो जाते है इसके basis पे अब तुम inorganic chemistry को भी अच्छे से cover कर सकते हो आपको बाकी chapter समझ में आएंगे आप calculations से comfortable हो जाओगे तो physical chemistry आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी उसके अलावा chemical bonding अच्छा आने की वज़े से आपको organic chemistry बहुत अच्छी समझ में आएगी तो ये foundational chapter cover करने के बाद हमें अपने teachers से focus तरीके से पढ़ना चाहिए आप जहां पहीं पढ़ रहे हो online पढ़ रहे हो, offline पढ़ रहे हो ATP Star में पढ़ रहे हो वहीं पे focus करें अब rare case में by the way अगर आपको समझ में नहीं आ रहे हो सर मुझे अपने teacher से समझ में नहीं आ रहे है तो भई आप सभी को पता है बहुत सारा chemistry का content completely free of cost मैंने हमारे YouTube channel उस पे डाल दिया और लगातार में डाल भी रहा हो बहुत सारे नए amazing videos आपके लिए में डाल भी रहा हो तो उसका use कर सकते हो हाँ अगर मेरा paid course चाहते हो उसमें enroll करना चाहते हो तो again मेरी website पे हमारी website पे आपको मिल जाएगा learning app पे आपको मिल जाएगा तो उससे भी आप पढ़ाई कर सकते हो लेकिन the important thing is you need to be highly focused जिस teacher पे विश्वास कर लिया उस पे पूरी जान लगा दो समझ रहो और उससे ही पूरा पढ़ अब पढ़ने के बाद ध्यान रखो एक बार ठीक से समझ लिया तो last में short notes बनाना ना भूलना क्योंकि short notes की help से ही हम बहुत easily fast revise कर सकते हैं उसके बाद important बात यह है कि जरफ theory से नहीं होगा practice से ही होगा अब practice के लिए सबसे अच्छा resource मैं सबसे पहले बता रहता हूँ practice के लिए last six years के जो J.E.M.N. के PYQs है यह सबसे अच्छा resource है लेकिन जब class कर तो उसके साथ-साथ जो coaching का material दिया जाता है जैसे कि हम लोग भी देते हैं और बाकी लोग भी देते हैं DPPs सबसे important है ठीके DPPs से आपका conceptual strength improve होगी लेकिन उसके बाद अगर module और PYQs में आपको कुछ choose करना है तो पहले PYQs करना है फिर समय बचे तो module या आपकी sheet के exercise के बाकी सवाल कर लेना लेकिन DPP पहले और साथ में previous year questions अकेला PYQs से भी काम नहीं चलेगा इस बात का ध्यान रखना अब बात आती है कि सर मैं regular time bound practice कहां से करूं regular chapter wise test कहां से दूं क्योंकि regular chapter wise test देना बहुत बहुत ज़रूरी है तो बच्चों आप सभी को ATP online test series join कर लेना है जैसे कि आप screen पर भी देख पा रहे होगे ATP online test series में chapter wise test series भी included है तो chapter wise test series के section में आप जाके बहुत सारे amazing highly relevant test आपको दिये वें तो daily आप वहाँ से chapter wise test दें और अपने performance को improve करें now NCRT पे focus करना है एक बार आपने slayvus complete करना शुरू कर दिया जैसी chapter ठीक ठाव गो गया तो NCRT is very good for revision revision और practice के लिए भी NCRT अच्छा है तो NCRT पे focus करना है और weightage पे ध्यान देना है यानि उन chapters पे अपने को ध्यान देना है जिनका ROI जादा है तो अब हम जो slayvus है उसको analyze करेंगे GMIN 2024 की बात करें तो वहाँ पे slayvus reduction हुआ था वही हम expect कर रहे हैं क्योंकि वैसे तो जो slayvus है वो number में announce होगा लेकिन almost उसके change होने के chances negligible है तो slayvus वही का वही होगा देखिए physical chemistry में एक बात ध्यान रखिए सबसे बड़ी दिक्कत आती है students को calculation की तो इसके लिए एक video मेंने बनाया है calculation hacks वाला description में link दिया हुआ है उसको आप देख लीजेगा उससे आपको idea लग जाएगा कि calculations पे mastery कैसे करनी है और calculator का use नहीं करना है जो भी teacher recommend करते है I don't know क्यों करते है लेकिन जो भी in general अच्छे teachers होते है वो calculator कभी recommend नहीं करते है अब यहाँ पे जो पहला chapter है mole concept से related अगर मैं इसकी खास बात बताऊ तो बेटा इससे एक से दो question normally आ जाता है और physical chemistry के यह माली जीए जो हमारे पास 20 plus 10 questions है जो 10 हमारे पास numerical value के questions है उसमें इन general दर्स में से 7 questions आपके physical chemistry के होते हैं तो physical chemistry में यानि question को leave करने के chance हमारे पास रहते हैं तो physical chemistry का एक तरह से हम कुछ chapters particular छोड़के भी जा सकते हैं वैसे ज़रूरी नहीं हम सारे करें बैटर है लेकिन आप समझ रहो कि physical chemistry में हमारे पास कहीं ना कहीं choice रहने के chances है तो यहाँ पे एक से दो question आएंगे अब उसमें ध्याना किये जो सवाल normally आते हैं mole concept से वो बिलकुल basic stoichiometry के आते हैं जैसे कि इस तरह के relation A plus 2B gives 3C plus D यानि कोई दो units आपस में react करती है दो molecules आपस में reaction करते हैं उनसे दूसरे compounds बनते हैं तो reactant और product बनते हैं तो इसमें mole का mass से कह relation है mass का mole से कह relation है mole का molecules से कह relation है mole का atom से कह relation है तो basics of mole and basic stoichiometry आपको आना चाहिए उसके अलावा बेटा combustion जो reaction होती है या जो हमारा empirical formula निकालना होता है किसी hydrocarbon का during combustion method इससे question आने के chance काफी जादा होते हैं yield कैसे निकालते हैं yield का क्या significance है यह हमें पता होना चाहिए limiting reagent के basic concept को जानना बहुत ज़रूरी है इसके questions करिए concentration terms के basic जो है basic formulas यह question आते ही रहते हैं जैसे कि for example molarity, molality इनका mole fraction से जो relation है इनका density से जो relation है यही concept जो है मैं आपको बताऊं concentration terms का यह liquid solution में भी पढ़ाया जाता है तो कहाँ पढ़ा जाए it doesn't matter पर इससे question आने के chance बहुत जादा होते हैं उसके लावा mass percentage जो है इससे भी question आ जाते हैं तो यह जो key concepts हैं अपने को tips पे होना बहुत बहुत ज़रूरी है अब बात करता हूँ मैं liquid solutions की यह दोनों chapters आपस में जुड़े वे जिस बंदे ने mole concept अच्छे से कर लिया liquid solution भी काफी हद तक उसका हो जाएगा जैसे कि यहाँ पे एक question आने के chance बहुत आई होते हैं concentration terms जो वहाँ पे आई थी वो यहाँ पे भी मतलब concept होता है तो उससे question आएगा ही लेकिन ध्यान रखिए colligative properties जो हमारी होती है जैसे कि elevation in boiling point, depression in freezing point relative lowering of the vapor pressure उसको खास तोर पे want of factors के साथ want of factor के साथ combine किया जाता है want of factor में खास तोर पे जब association होता है molecules का या dissociation होता है यानि dimerization, trimerization उस basis पे want of factor किसका ज़ादा, किसका कम ये concept हमें अच्छे से आना चाहिए उसके अलावा NCRT level के questions आते हैं याद रखिए chemistry में, organic, inorganic, physical तीनों में ही question बिल्कुल simple आ रहे हैं, directly NCRT line to line आ रहे हैं, तो NCRT का एक भी line आपको नहीं चोड़ना है, यानि difficulty level J main का significantly down हो गया, even in the toughest of the shift, बहुत basic line to line question आया है, इसमें बस student का फास जाते हैं, कई बार question uses से आ जाते हैं, या बिल्कुल chapter के end से आ जाते हैं, और students ने वो किया नहीं होता, इसलिए NCRT को हमें बिल्कुल ढंग से cover करना है, अब इसके बाद हम अगले chapter की बात करें atomic structure, बच्चों atomic structure के अगर बात करें तो एक question तो आना इससे ते हैं, यहाँ पे हास्तोर पे सवाल आते हैं, या तो quantum numbers से, quantum numbers में जैसे की for example, किसी electronic configuration के लिए, किसी atom के लिए right set of quantum numbers कौन से हैं, radial priority curves जो होते हैं, साई या साई स्क्वाइर का क्या significance होता है, electronic configuration हमें लिखना आना चाहिए, जैसे की chromium में, copper में, अच्छा, जो भी बच्चे chemistry में best करने वाले हैं, सभी बच्चे, एक काम जरू करना है, full josh में like कर देना है, और comment section में chemistry OP लिखना है, सभी बच्चों को, जो भी chemistry में 80 plus लाने वाले chemistry OP लिखना है, इसको बोलते है, power of affirmation जो लिखेगा, उसके आने के chances वैसे ही बढ़ जाएंगे, तो सभी बच्चे like करें, और full josh में comment section में ये जरूर लिख लेना, वीडियो के बाद लिख लेना, उसके लवा board theory में, अगर हम बात करें, तो basic formula जो होता है, जैसे कि radius हो गया nth orbit का, ये velocity हो गया, ये basic formulas हमें आने चाहिए, energy of the nth orbit, लेकिन खास तोर पे जो questions आने के chance होते हैं, वो आते है electronic transitions से, electronic transitions में आप सभी जानते हैं, various series बनती हैं, various lines बनती हैं, जैसे कि balmer, lyman, pasture, bracket, इन सब से related question आने के chance काफी high होते हैं, और Debroy wavelength की अगर हम बात करें, इससे भी direct question आते हैं, इससे related curves के question भी आते हैं, अब बात ये हैं, कि अब इसके बाद, जैसे कि हमारे पास chemical thermodynamics की बात करते हैं, तो इसमें हमारे पास first law है, इसमें हमारे पास second law of thermodynamics है, अब first law और second law में अगर हम देखे बिटा, तो यहाँ पर एक question, दो भी आ सकते हैं, पर normally एक question तो पक्का है, इसमें first law में, जो हमारा basic law है, इसमें क्यू हो गया, delta U, change in internal energy, work done, जैसे कि various condition है, जैसे कि adiabatic condition होता है, isothermal conditions होते हैं, various conditions में इनकी value कैसे निकालते हैं, ये हमें आना चाहिए, using bond energy, right? उसके अलावा, NCRT का theoretical part भी इसके अंदर आ जाता है कभी-कभी, लेकिन इसके chances थोड़े कम रहते हैं, mainly numerical value के questions जादा आते हैं, उसके अलावा अगर thermodynamics second law की बात करें, तो delta G का concept हमें बिल्कुल clear होना चाहिए, कि कब वो zero होता है, spontaneity का condition क्या होता है, delta S का delta G से क्या relation होता है, उसके अलावा बिटा, delta G और K equilibrium का क्या relation होता है, we must know this, अब बात करते equilibrium, equilibrium में दो part हमारे पास होते हैं, ionic as well as chemical equilibrium, अगर हम इसमें देखें बिटा, तो इसमें एक से दो question आने के chance होते हैं, अब यह जो particular chapters हैं, इसमें KP और KC का आपस में relation, या कोई sequence दिया हुआ है, various equilibrium का, और उसके basis पे आपको final K equilibrium निकालना है, वैसे question भी बहुत ही common होते हैं, तो यह जो particular questions हैं, यह chemical equilibrium के रहते हैं, plus Lee Chattelier principle और उसका application, उसके theory, NCRT से directly हमें कर लेनी है, अगर हम बात करें हमारा ionic equilibrium, भई बहुत tough question उससे नहीं आते, उससे direct formula based question आते हैं, जैसे कि buffer solution, या हमारा acid base का कोई mixture है, उसका pH हमें निकालना है, या salt hydrolysis हो गया, बच्चों, direct question, formula based question, ionic equilibrium से आते हैं, जो tough question advanced में आते हैं, वैसे deep questions जै मेन में आप expect ना करें, बहुत ही simple question आते हैं, तो ये chapter भी actual में काफी, महलब, असान है, कोई difficult नहीं है, बहुत ही high weighted chapter के अगर हम बात करें तो बच्चों, redox and electrochemistry मिला जुला के, आप expect कर सकते हैं कि दो questions तो आपके fix हैं इस particular chapter से, यहाँ पर redox के अंदर बच्चों ध्यान रखना कि एक तो हमारा oxidation number निकालना, या oxidation state reducing, oxidation state निकालना, balance करना, balancing से question commonly आते हैं, law of equivalence, n factor हमें पता होना चाहिए, उसके अलावा अगर हम बात करें electrochemistry से, तो electrochemistry में बच्चों E cell निकालना, यहाँ पर nurse equation और उसका application से एक question आना लगबग तै होता है, almost, उसके अलावा, delta G और E का आपस में क्या relation होता है, हाँ, electrolysis और Colrush law के basic से भी कई बार direct question आ जाता है, लेकिन सबसे hottest अगर part मैं बोलू, तो जो एक और part बहुत ही असान होता है, वो है chemical kinetics, जिससे एक question आना तो पक्का तै है, chemical kinetics एक easy chapter भी है, बहुत lengthy chapter भी नहीं है, जैसे electrochemistry relatively lengthy chapter होता है, लेकिन कम से कम nurse equation वाला part तो हमें करी लेना चाहिए, अब यहाँ पर chemical kinetics में बच्चों, एक पार्ट तो question जो बनता है, वो बनता है rate law से, rate law कैसे होता है, कैसे निकालते हैं, जैसे कि various concentration दी जाती है, उसके basis पर rate constant दिये जाते हैं, और फिर rate law को निकाला जाता है, काफी common question उससे होता है, half life जो होती है, उसका rate constant से क्या relation है, rate constant की जो units होती है, और उससे हम order of the reaction कैसे निकाल सकते हैं, order और molecularity का जो basic theory होता है, दोनों में difference क्या होता है, elementary और complex reaction में क्या difference आता है, ये हमें basics आने बहुत ज़रूरी है, अब इसी का half life का बच्चो radio activity से link करके भी, question काफी strongly बन जाता है, तो radio activity की basics भी अपने को आने बहुत ज़रूरी है, plus साथ में R&S equations से बहुत ही simple question बन जाते हैं, और R&S equations के साथ साथ अपने को first order का differential और integral form आना बहुत ज़रूरी है, main बात तो ये है कि जितना practice करोगे physical chemistry में उतना ही strength आपकी बढ़ती जाएगी, तो physical chemistry को मैं sum up कर देता हूं, देखिए physical chemistry में अगर हम देखे बच्चा, तो physical chemistry में जो पहले दो chapter हैं, ये तो आपको करने ही पड़ेंगे, हर हालत में करने ही पड़ेंगे, ये basic concept of chemistry, you can't leave these two chapters at all, right, इसके बाद atomic structure भी you can't leave, किसी भी हालत में, ठीक है, तो अपने को तकर सारा ही करना है, उसके बाद याद रखिए कि ये जो particular chapters है न, ये सारे के सारे करने हैं, बस इनके formulas और NCRT ढंगजे कर लो, काम तुमारा हो जाएगा, PYQs करो, NCRT करो, formulas करो, बहुत ही deep में घुजने की जरूरत नहीं है, काम इससे हो जाएगा, तो सारे chapters हमें करने हैं, अब हम बात करें inorganic chemistry में, तो inorganic chemistry में सबसे पहले periodic properties की बात करते हैं, periodic properties से बच्चो एक से दो question बनते हैं, जिसमें directly अगर पूरी NCRT की बात करूं, मतलब inorganic chemistry की बात करूं, तो inorganic chemistry में NCRT is God, मतलब NCRT से करो, line to line करो, तो यहाँ पे सबसे पहला तो जो question बनता है, वो बनता है, electronic configuration से, and position in periodic table, दोनों का क्या link है, उससे question आने के chance काफी आई रहते हैं, दूसरा होता है periodic trends, जिसमें primarily Z effective, यानि effective nuclear charge कैसे vary करता है, left से right जाते हुए, या down the group जाते हुए, कैसे vary करता है, उसके basis पे हमारा जो ionic radii है, atomic radii है, ionization enthalpy है, कैसे vary करती है, इससे question बनते है, प्लस उसके अलावा, oxides का एक paragraph दिया हुआ, NCRT में, जिसमें कौन सा oxide हमारा neutral होगा, कौन सा acidic, कौन सा basic, उससे भी काफी commonly question आय जाता है, तो यह जो particular part है, इतना important है, क्योंकि periodic properties के साथ, जो P-block के काफी सारे question है, P-block के काफी सारे question इसी से हो जाएंगे, periodic properties अगर बढ़िया से आती, तो P-block आपका automatically काफी हद तक हो जाएगा, chemical bonding molecular structure की अगर बात करें, बेटा तो इसमें दो question आने तय है, यह दो questions के अगर मैं बात बोलूँ आप सभी को बहुत important part है, question जो आएंगे इन 4-5 topics में से ही किसी से आएंगे, normally question आता है, shape hybridization से, और दूसरा question आता है, paramagnetism, diamagnetism, bond order से, यानि एक molecular orbital theory से आता है, और एक हमारा shape and hybridization, VACPR या VBT theory से आता है, कभी-कभी question dipole moment से भी आने के chance होते हैं, और phazan rule से आने के chance भी होते हैं, जिसमें covalent character या ionic character का funda use होता है, तो सबसे highest priority जो इनसमें है, अगर हम देखे तो वो shape hybridization की है, फिर molecular orbital theory की है, और उसके बाद हमारा dipole moment और phazan rule भी हमें आना चाहिए, अब चलते हैं इससे आगे, P block element, P block element से देखो, कभी-कभी question दो-दो भी आये हैं, लेकिन कभी-कभी एक question भी रह गया है, याद रखिए इसको periodic properties से काफी mixed हो गया इसमें, because the reason is, यहाँ पर electronic configuration और general trends की बात की गई है, तो यह general trends जो है, यह periodic properties से भी हमें समझ में आ जाते हैं, जैसे कि inert pair effect का जो रोल है, वो सब कुछ उससे भी आ जाता है, तो यह जुड़ा हुआ है, यहाँ पर याद रखिए 13 से 18 ग्रूप का जो trends है, उस ही से direct question आ जाता है, खास तोर पर इनका existence कैसा है, यानि जो elements है, वो किस form में exist करते हैं, इनके minerals, जो naturally occurring minerals हैं, वो कौन-कौन से हैं, उससे question बन जाता है, खास तोर पर first element का anomalous behavior क्यों होता है, और हर एक element, जो first element है different groups का 13 to 18, वो हमें ठीक से आना बहुत जरूरी है, इससे related एक one shot video मेंने बनाया हुआ है, उस one shot video को देख लेंगे, उसके साथ PYQ कर लेंगे, आपका काम बन जाएगा, तो P block जो है, यह बिल्कुल easy catch है, बहुत easy catch है, अब यहाँ पर बात आती है, D&F block और उसके अलावा coordination chemistry की, बच्चों D&F block की अगर बात करनें, तो इससे भी एक या दो question, एक question fix है, डिर्क्टली NCRT से question आते हैं, बिल्कुल NCRT से question आते हैं, इसको NCRT से ही हमें cover करना चाहिए, और इसमें specifically lengthenide और actenides, tips पे हमारे होने चाहिए, इसमें जो lengthenide contraction है, और इसके basis पे जो trends होते हैं, oxidation states के, यह हमें आने चाहिए, plus K2CR207 and K904 की जो reactions है, यह हमें tips पे होनी बहुत ज़रूरी है, normally question आपको lengthenide contraction से मिलेगा, बाई आज के इस वीडियो में, जो भी आपको खास point अलग से लगते हैं, उनको note ज़रूर कर ले ना, क्योंकि यह आपके लिए game changing होने वाला है, जो बच्चे, अभी तक शान्ती से इस वीडियो को देख रहे हैं, फुल जोश में like कर दें, comment section में लिखना जरूर, chemistry, O.P. अब बात करते हैं, coordination compounds की, coordination compounds, भाई यह chapter बड़ा है, lengthy chapter है, है ना, तो मेहनत तो इसमें करनी पड़ती है, दो question लेकिन इसे fix है, एक question हमारा जो आता है, वो normally shape और VBT से, यानि जो particular coordination compound है, उस compound का shape कैसा है, उसमें कितने unpaid electron है, उसका magnetic moment कैसा है, एक question तो इससे related आता ही fix है, और एक question या तो IPSC naming से आएगा बच्चों, या isomerism से आएगा, कितने isomers बनें, कितने geometrical isomers बनें, तो ये portion सबसे important है, आप उसके अलावा अगर हम बात करें, तो यहाँ पे जैसे एक बार question इससे भी आ गया था, importance of coordination compounds जो आपको दिखाई दे रहा है, directly इससे catalyst जो हैं वो पूछ गये थे, blood के अंदर कौनसा element है वो पूछ लिया गया था, vitamin B12 में कौनसा element है वो पूछ लिया गया था, तो ऐसे तो NCRT line-to-line हमें करना ही है, तो inorganic chemistry, NCRT line-to-line एक बात ध्यान रखनें, inorganic chemistry आपके लिए game changer है, limited chapters हैं, लेकिन उनका ROI बहुत high है, तो inorganic, मैं बता रहा हूँ, तीनों में से अगर physical, organic, inorganic में, अगर number one बात करेंगी, भई, inorganic को तो बिल्कुल tips पे कर लो, भई, NCRT से, मतलब आपका rank making है, inorganic chemistry, क्योंकि slivers कम हैं, और weightage उतना ही है, equal weightage है, inorganic chemistry का, अब organic chemistry की बात करते हैं, फाइनली दे लेजंट इस हैर, इनो, organic chemistry में सबसे पहले, अगर हम बात करें, तो, GOC, Isomerism and IUPAC, भई, इससे 2-3 क्वेशन पक्के हैं, IUPAC बिल्कुल NCRT लेवल पे करना है, बहुत डीप में करने की जरूत हैं नहीं, seniority table आनी चाहिए, जमके प्राक्टिस करो, बहुत टफ क्वेशन नहीं आते हैं, Isomerism में खास्त और पे, Stereo Isomerism से Question आते हैं, जिसके अंदर, Chirality, Optical Activity, Basic Concept से Question आते हैं, और, काफी use आता है, Stereo Isomerism का, उसके अलावा, Acidic Strength से, आजकल Question ट्रेंडिंग में है, यह Acidic Strength वाला टॉपिक मेंली, NCRT के करिकुलम के हिसाब से, बाद वाले चेप्टर में, LDH, Ketone, Carboxylic Acid में आता है, पर हम इसको GOC में मान रहे हैं, फिर Aromaticity से Question आने के चांस, बहुत हाई रहते हैं, फिर जो हमारे Resonance Hyper Conjugation Inductive के Basics हैं, यह Basic हमें Tips पे होने चाहिए कि Hyper Conjugation क्या है, Resonance कहां होता है, कहां नहीं होता है, और जितनी Practice करोगे यह Concept आपके उतने ही Strong होते जाएंगे, कभी-कभी Question इतने Basic Level पे भी आ जाता है, कि Ionic Reactions के अंदर Homolysis होता है या Heterolysis होता है, तो मैं एक बात आप सभी को बताना चाहता हूँ, कि आपको Proper Line-to-Line Slavers के साथ जाना चाहिए, आप Slavers की Line-to-Line Cover करते जाएंगे, और NCRT को Basis रखेंगे, जम के Practice रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, जैसे कि मैंने आप सभी को Recommend किया था, मैं दुबारा Recommend करूँगा, कि सभी बच्चे ATP Online Test Series का हिस्सा जरूर बन जाएं, क्योंकि उसके अंदर Chapter-wise Test Series भी included है, अभी से आप जम के Chapter-wise Test दें, प्लस बाद में आप Part Test, Full Test भी देना शुरू कर सकते हैं, तो यहाँ पे अब हम Hydro Carbon की बात करते हैं, Hydro Carbon में Mechanism शुरू होते हैं, तो आपके Basic Mechanisms खास तोर पे Free Radical Halogenation, Free Radical Edition, Electrophilic Edition के Basics आते हैं, तो यह Basic Mechanisms अपने को Understand करने हैं, और इसके Basis पे Simple Questions आ जाते हैं, Markonic of Edition, Anti-Markonic of Edition, यह जो Basic Concepts हैं, प्लस यहाँ पे Aromatic Hydro Carbon की अगर हम बात करें, तो Aromatic Hydro Carbon में, जो Common Question बन जाता है, वो बन जाता है, बच्चो, Electrophilic Aromatic Substitution में, कौन से Group Activating हैं, कौन से Groups Deactivating हैं, Friddle Craft Reaction कौन शो करते हैं, कौन नहीं कर पाते हैं, Aniline का Anomalous Behavior क्या है, तो आप समझ जाए, यह लगबग 2 Question अलमोस्ट, इस Particular Chapter से Fix हैं, और Line to Line अपने को जानना है, और मैं बता रहा हूँ, बहुत भारी, tough questions, आज इकल नहीं आ रहे हैं, पहले आये थे, ठीक है, Rearrangement से Question आये थे, तो अपने को कर लेने चाहिए, वी शुट अटेंट आल दपी वाई क्यूज, क्योंकि PYQs में हर तरह की Variety है, उससे अलग आपको बहुत difficult questions नहीं मिलने वाले, यहाँ पर अगर Halogen's Derivatives की बात करें बच्चों, तो Halogen's Derivatives से भी एक Question आना फिक्स है, जिसमें खास तौर पे, SN1, SN2 के Basics, और SN1, SN2 से Related Questions जो हैं, आप समिझ रहे हो, Finkerstine Reaction, Swartz Reaction, Rate of SN1, Rate of SN2, these are the key questions, जिससे Question पूछे जाते हैं, Compound Containing Oxygen में, बहुत बड़ा, बहुत सारे आजाते हैं, जैसे कि Alcohol, Phenols, Ethers, Eldehyde, Ketone, Carboxylic Acid, तो यह बहुत बड़ा, मतलब, चेप्टर जिससे 2-3 Question फिक्स हो गए अपने, अब यहां पे अगर हम बात करें बेटा, तो Elimination Reactions, यानि E1, E2, अपने को आनी चाहिए, Elimination 1, and E2 खास तो और पे हमारा Halogen Derivatives में था, तो Sridziff and Hoffman Elimination, इसलिए में कह रहा हूँ कि, सेशन के साथ-साथ जो बाते हैं, इतने सालों का Experience जो है, वो मैं आपको शेर कर रहा हूँ, तो यहां पे Reagents हैं, Named Reactions हैं, Nucleophilic Edition हैं, इसमें बहुत कुछ होता है, तो यहां पे जो Key Mechanisms हैं, वो तो हमें आने ही चाहिए, जैसे कि यहां पे Elimination Key Mechanism है, Nucleophilic Edition Key Mechanisms है, यह आने के बाद, कुछ Named Reaction भी इसके अंदर है, जैसे कि Eldol Condensation, Kenizarro Reaction, फिर Oxidation Reduction भी, यानि Oxidizing Agent, Reducing Agent भी इसमें आ गए, तो Reagents भी इसमें आ गए, तो इनको लिख लिख कर जितना Practice करोगे, और जितने Questions करोगे, यह याद हो जाएगा बेटा, क्योंकि Phenol की जो बहुत सारी Reactions होती है, अभी डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन उनसे Question आता ही है, अब हम बात करते हैं, यहाँ पे Organic Compounds containing Nitrosin, देखिए इससे अगर हम बात करें, तो इससे कभी एक Question आता है, कभी नहीं आता है, लेकिन इसमें जो Dye Formation होता है, Dysonium Salts Related Reactions है, all of them are very important, Hinsberg Reagent, Gabriel Thelemite Synthesis, उसके अलावा Isocyanide Test, यह सारी चीज आपको डंग से कर लेनी है, और इसमें खास तवर पे एक Part जो है, जो NCRT में दिया हुए है, वो है Basic Strength of Amines, तो Basic Strength of Amines जो है, जिसमें Gaseous Medium में और For Example, Aqueous Medium में अलग-अलग rate रहता है, you have to do them properly, चलो बच्चों, अब चलते हैं, Last but not the least, that is the Biomolecules, Biomolecules एक ऐसा चेप्टर है, जो बड़ा चेप्टर है, इसका ROI relatively कम है, महनत जादा है, लेकिन हाँ Question आता है इससे, तो अगर आप Afford कर सकते हैं, महनत कर सकते हैं, तो इसको जरूर करें, एक से दो Question इससे बनता है, Proper NCRT से Line-to-Line करना है, और इससे जो Question आएगा, वो directly NCRT से आ जाएगा, बच्चों, अब यहाँ पे, Last but not the least, Purification and Characterization of Organic Compounds, प्लस एक और Chapter है, Principle Related to Practical Chemistry, तो इसमें Organic और Inorganic का, जो Practical वाला Part है, उससे Question है, दोनों को मिला के बच्चों, दो से तीन Question आजकल बनते हैं, दो से तीन Question बनते हैं, लेकिन अगेन, यह Chapter भी ऐसे हैं, जिनमें महनत काफी करनी पड़ेगी, आपको Proper NCRT से पढ़ना है, NCRT के Class 11 में यह Chapter है, उसके अलावा यह जो Particular आपको Qualitative Analysis की बात कर रहे हैं, जिसके अंदर, जहां पे आपके Various Cation, Anions, इनसे Related Test हैं, अगर हम इनकी बात करें बेटा, तो यह सारे के सारे जो Parts हैं, इनको करने में आपको महनत भी लगती है, लेकिन इसका सबसे Smart Way यह होता है, कि PYQs के Basis पे इनको करो, Biomolecules हो गया और POC जो हो गया, मैं Last but not the least, आप सभी को बताना चाहता हूँ, Biomolecules और POC में, इनको Fast Test करने का तरीका यह होता है, कि आप Previous Year Questions देखो, और उनके हिसाब से इनको Study करो, That will make it easier for you, otherwise these chapters are very vast, और आपका बहुत सारा टाइम इसमें consume हो सकता है, So बच्चो, Hoping that आज के Analysis से आप सभी को पता लग गया होगा, कि बहु रिविजन करनी है NCRT से जम के, NCRT हमेशा साथ में रखो, मिस्ट्री में आपको अच्छे स्कोर से कोई भी नहीं रोक पाएगा बच्चो, चलो, Hoping that ये सेशन आपके लिए helpful रहा होगा बच्चो, फुल जोश में लाइक कर दीजिए, मिलते हैं नेक्स सेशन में, बबाई, टेक केर और एंड कीप डूइंग वेल, Love you all!